माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक शिक्षक भर्ती एलिजिबिलिटी मैटर पर अंतिम रूप से फैसला देते हुए एनसीटी के 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया है, जो कि नोटिफिकेशन आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसी नोटिफिकेशन के आधार पर एनसीटी ने बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल माना था। भले ही माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए पात्र ना माना हो और 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन रद्द कर दिया हो, बावजूद इसके अगर राज्य सरकार चाहे तो आरटी एक्ट 2009 को आधार बनाते हुए वह बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल कर सकती है। कैसे, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप आरटी एक्ट 2009 के प्रावधानों को देख पा रहे होंगे। इसमें जब आप 23 नंबर धारा पर जाएंगे तो यहाँ पर आरटी एक्ट जब पारित हुआ था 2009 में, तो उस समय कौन नियम कानून बना सकता है, केंद्र सरकार को क्या अधिकार होगा, एनसीटी कानून के अंतर्गत उसको क्या शक्तियां दी गई हैं, सब कुछ जिक्र किया गया है। 23 के धारा 1 में एनसीटी का जिक्र किया गया, यानी कि केंद्र सरकार एक कानून बना करके किसी एक ऐसी संस्था को ऑथराइज्ड कर सकती है शिक्षकों के लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी तय करने के संदर्भ में। देखिए पहला पॉइंट पढ़िए, कोई व्यक्ति जिसके पास केंद्रीय सरकार द्वारा अधिसूचना द्वारा प्राधिकृत किसी शिक्षा प्राधिकारी द्वारा यथा अधिकथित न्यूनतम अर्हताएं हैं, शिक्षक के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र होगा। यानी कि ये एनसीटी को केंद्र सरकार ने जो शक्तियां दी हैं कानून बना करके, जो एनसीटी का एक्ट है उसके अंतर्गत एनसीटी जिसको पात्र मानेगा वो शिक्षक भर्ती में शामिल होने के लिए पात्र हो सकता है। फिर आपके मन में डाउट आएगा, फिर एनसीटी ने जो 28 जून का नोटिफिकेशन जारी किया उसे क्यों रद्द कर दिया गया? क्योंकि एनसीटी एक्ट जो कि संसद से पारित हुआ था उस एक्ट में यह मेंशन किया गया है कि एनसीटी अपनी तरफ से तानाशाही नहीं कर सकता। अगर कोई एक ऐसा कानून बनाना है जो कि सभी देश पर लागू करना होगा तो उसके लिए सभी राज्यों से पहले सिफारिश लेनी होगी, सभी राज्यों से राय मशवरा करना होगा और साथ ही साथ एक कमेटी बनानी होगी, एक जो एक्सपर्ट कमेटी होगी वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी और सभी राज्यों के सहमति के बाद इस प्रकार का कानून बनाया जा सकता है। अन्यथा की कंडीशन में अगर उसको इस प्रकार के बाउंडेशन में ना रखा जाता तो राजनीतिक दबाव में आकर के वो किसी भी प्रकार का कानून बना सकती है, जो कि बनाया गया था 2018 में। आपने माननीय सुप्रीम कोर्ट में देखा होगा कि एमएचआरडी मिनिस्ट्री के एक पत्र के आधार पर एनसीटी ने 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को जारी किया था। अगर ये कानून नहीं होता तो कोई भी इस प्रकार का नोटिफिकेशन पारित कराया जा सकता था एनसीटी से, लेकिन ये इस प्रकार से कानून डिजाइन किया गया है 2009 में उस समय की तत्कालीन सरकार के द्वारा कि चाहकर भी एनसीटी अपने कानून को थोप नहीं सकती है और उसी के अंतर्गत कानून बनाने की प्रक्रिया को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने गलत पाया और आज अपने फैसले में एनसीटी के उस नोटिफिकेशन को ही रद्द कर दिया है।
इसी का दूसरा पॉइंट आप ध्यान से पढ़िए, तेईस का दूसरा पॉइंट जो है वो केंद्र सरकार को अधिकार देता है कि वह किसी भी अभ्यर्थी को पात्र कर सकते हैं। देखिए, जहां किसी राज्य के अध्यापक, राज्य में अध्यापक शिक्षा के पाठ्यक्रम या उनमें उसमें प्रशिक्षण प्रदान करने वाली पर्याप्त संस्थाएं नहीं हैं या उपधारा एक के अधीन यथा अधिकथित न्यूनतम अर्हताएं रखने वाले शिक्षक पर्याप्त संख्या में नहीं है, वहां केंद्रीय सरकार यदि वह आवश्यक समझे अधिसूचना द्वारा शिक्षक के रूप में नियुक्ति के लिए अपेक्षित न्यूनतम अर्हताओं को पाँच वर्ष से अनधिक की ऐसी अवधि के लिए शिथिल कर सकेगी जो उस अधिसूचना में विनिर्दिष्ट की जाए। ध्यान से समझ लीजिए, यानी कहा यह जा रहा है कि केंद्र सरकार के हस्तक्षेप के माध्यम से, केंद्र सरकार के हस्तक्षेप के माध्यम से अगर जो डीएलएड, जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है प्राथमिक में शामिल होने के लिए, अगर वहां पर पर्याप्त संख्या में अभ्यर्थी नहीं है तो बीएड को अलाउ किया जा सकता है। नियमों में शिथिल करने की बात की जा रही है, यानी कि हायर क्वालिफिकेशन जो बीएड है उसको प्राइमरी के लिए एलिजिबल किया जा सकता है केंद्र सरकार के हस्तक्षेप के माध्यम से, और केंद्र सरकार खुद से हस्तक्षेप नहीं कर पाएगी। उसके लिए राज्य सरकार को पहले सिफारिश करना होगा केंद्र सरकार से, और केंद्र सरकार उसके बाद एनसीटी से परमिशन लेकर के ये सब कुछ करेगा। यानी कि यहाँ पर भी बाउंडेशन है कि केंद्र सरकार जबरदस्ती किसी राज्य पर प्रेशराइज नहीं कर सकती है कि वह बीएड को शामिल करे ही करे। इसके लिए जरूरी यह है कि राज्य सरकार पहले सिफारिश करेगी केंद्र सरकार से, उसके बाद केंद्र सरकार सिफारिश करेगा एनसीटी से, और उसके बाद ही ये अलाउ हो सकते हैं। तो अब ये देखिए, सीधे तौर पर आप इसमें पूरा जो अधिकार है वो राज्य सरकार के पास है, यानी राज्य सरकार सिफारिश करती है तो केंद्र सरकार उसको अलाउ कर सकता है बीएड को अधिकतम पाँच साल के लिए, ठीक है। लेकिन ध्यान देने वाली ये बात है कि अधिकतम पाँच साल तक के लिए ही अलाउ किया जाएगा। जैसे कि आप उत्तर प्रदेश का उदाहरण लीजिए तो 2011 में एक वैकेंसी आई थी, उस समय की तत्कालीन सरकार आ, आ, मायावती जी की सरकार थी उत्तर प्रदेश में। 2012 में चुनाव होते हैं और 2012 में सरकार बदल जाती है और सपा की सरकार आ जाती है। तो मायावती जी ने 2011 में बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षकों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाला। उस समय उत्तर प्रदेश में डीएलएड की संख्या बहुत कम थी। उसके बाद से जब सरकार बदली तो फिर राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से सिफारिश किया कि हमारे पास मिनिमम एलिजिबिलिटी से संबंधित अभ्यर्थियों की संख्या कम है और वैकेंसीज की संख्या ज़्यादा है। तो उस कंडीशन में राज्य सरकार ने एनसीटी के माध्यम से हस्तक्षेप करते हुए बीएड अभ्यर्थियों को अलाउ कर दिया था प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती में। आप देखेंगे कि उस समय दो हज़ार बारह में इस प्रकार का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं था बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल करने के लिए। बावजूद इसके आरटी एक्ट के धारा तेईस के उपधारा दो के अधिकार का प्रयोग करते हुए राज्य सरकार और केंद्र सरकार की मदद से बीएड अभ्यर्थियों को पांच साल के लिए यहां पर अलाउ किया गया था। तो अगर राज्य सरकार चाहे तो वह इस अधिकार क्षेत्र का प्रयोग करते हुए केंद्र सरकार की मदद से बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में अलाउ कर सकती है, लेकिन इसके लिए कंडीशन यह है कि यह अधिकतम पांच साल के लिए ही हो सकता है। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।